हेलो फ्रेंड्स, देखिए आज इस बहुत ही प्यारे से और इजी से डिज़ाइन को बनाएँगे। केवल चार सिलाई में बनता है, बहुत ही इजी डिज़ाइन है। बिगनर्स हो तो बिगनर्स भी इस डिज़ाइन को बना सकते हैं बहुत ही आराम से। केवल दो दो फंदों में बनने वाला ये डिज़ाइन है और चार सिलाई का है। आप इस डिज़ाइन को अपने ऑल प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकते हो। इस डिज़ाइन का आप कैप भी बना सकते हो और मफलर में भी आप इस डिज़ाइन को अप्लाई कर सकते हो। देखिए इसकी बैक साइड उल्टी तरफ से ये देखिए ऐसे दिखाई देता है और ये इसका फ्रंट साइड है। तो चलो बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने लिए हैं बारह फंदे। पहली सिलाई लगाएँगे हम सीधी तरफ से, रो वन राइट साइड। देखिए पहला फंदा एस स्टिच से इस तरह से स्लिप करेंगे। इसके बाद इस सिलाई को हम पूरा सीधा सीधा बनाएँगे। पहली सिलाई सीधी तरफ से बनानी है और पूरी सिलाई हम सीधा सीधा बुनेंगे। जैसे हम नॉर्मल सीधा बनाते हैं वैसे ही हमने पहली सिलाई बनानी है। तो यहाँ पे ये पहली सिलाई पूरी हुई, ठीक है। दूसरी सिलाई बनाएँगे उल्टी तरफ से, सेकंड रो रॉन्ग साइड। पहला फंदा एस स्टिच से उल्टा उतारेंगे। अब धागा हमने दूसरी तरफ कर देना है। अब देखिए इस सिलाई को हम भी, इस सिलाई को भी सीधा ही बनाएँगे। उल्टी तरफ से दूसरी सिलाई पूरी सीधी सीधी बुनी जाएगी। केवल एस स्टिच को हमने उल्टा बनाना है। तो इस तरह से यहाँ पे ये दूसरी सिलाई पूरी हुई। देखिए अब तीसरी सिलाई ध्यान से देखिएगा, थर्ड रो राइट साइड से। देखिए पहला फंदा एस स्टिच से सीधा उतारेंगे। इसके बाद अब देखिए जो देखिए एक और दो, दो फंदे हैं ना, इस इन दो फंदों के बीच में ये वाला जो धागा है, पहले ऊपर वाला जो धागा है, इस धागे के नीचे हमने सिलाई डालनी है। देखिए ये जो धागा है इसके नीचे हमने सिलाई डालनी है। इस धागे के नीचे यहाँ पे सिलाई डालेंगे और एक लूप यहाँ से बनाएँगे। इस तरह से एक बड़ा सा लूप यानी एक फंदा हम यहाँ पे बनाएँगे, थोड़ा हम इसे लूज बनाएँगे, ठीक है। इसके बाद इन दोनों फंदों पे सिलाई डाल के सीधा बुन देंगे, दो का एक करेंगे, बैक लूप से बुनते हुए दो का एक यहाँ पे हमने करना है ऐसे। तो देखिए जो ये फंदे हमने बनाए हैं इसी को ही हमने रिपीट करना है पूरी सिलाई पे। फिर से देखिए एक दो, दो फंदे के बाद यहाँ पे देखिए ये जो धागा है ऊपर वाला, जो इन दोनों फंदों के बीच में ये जो धागा है इसके नीचे हमने सिलाई डालनी है।
और एक बड़ा सा लूप यहाँ से निकालना है। इसके बाद इन दोनों फंदों पे सिलाई डालेंगे और बैक लूप से, यानी कि पीछे की तरफ से इस तरह से दो का एक करेंगे। इस तरह से बुनते हुए दो का एक करना है। फिर से देखिए यहाँ पे सिलाई डालेंगे, एक बड़ा सा लूप यहाँ से बनाएंगे। इसके बाद इन दोनों फंदों पे सिलाई डालेंगे और दो का एक करेंगे पीछे की तरफ से बुनते हुए ऐसे। पूरी सिलाई हमने इसी तरह से बनानी है। दो फंदे के हमने यहाँ पे दो फंदे बनाने हैं। एक फंदा हमने यहाँ से निकाल के बनाना है, दूसरा फंदा हम इन दोनों फंदों का एक फंदा करते हुए बनाएंगे ऐसे। ध्यान हमने इस बात का रखना है कि हमने इस डिज़ाइन पे सारे फंदे ढीले ढीले बनाने हैं, यानी कि लूज़ हमने रखने हैं। हाथों को हमने थोड़ा लूज़ रखना है। एस स्टिच को सीधा बनाएंगे। तो इस तरह से हमारी तीसरी सिलाई यहाँ पे पूरी होती है। चौथी सिलाई बनाएंगे उल्टी तरफ से, फोर्थ रो रॉन्ग साइड से। देखिए अब देखिए चौथी सिलाई हमने कैसे बनानी है। एस स्टिच को और इसे इन दो फंदों पे के बाद हम यहाँ पे, अब की बार हमने फंदों के बाद यहाँ पे सिलाई डालनी है और एक लूप यहाँ से निकालना है ऐसे। इसके बाद इन दो फंदों का एक फंदा करना है। फिर से देखिए एक दो, दो फंदों के बाद यहाँ पे सिलाई डालेंगे और एक लूप बनाएंगे, फिर इन दो फंदों का एक फंदा करेंगे। पूरी सिलाई हमने इसी तरह से बनानी है। दो फंदों के बाद सिलाई डालेंगे, एक लूप बनाएंगे, फिर दो का एक करेंगे। दो का एक करेंगे बैक लूप से बुनते हुए ऐसे। दो का एक करेंगे। जब लास्ट में दो फंदे बचेंगे तो दो फंदों के बाद यहाँ पे सिलाई डालेंगे और यहाँ से भी हम एक लूप बनाएंगे और फिर इन दो फंदों का एक फंदा करेंगे ऐसे। तो यहाँ पे ये चार सिलाई पूरी हुई। चार सिलाई का ही ये डिज़ाइन है। इन्हीं चार सिलाइयों को हमने बार बार रिपीट करना है। फिर से हम यहाँ पे पहली सिलाई लगाएंगे। तो इन चार सिलाइयों को हमने बार बार रिपीट करते जाना है। जैसे जैसे हम इसे ज़्यादा बुनेंगे वैसे वैसे ये बहुत ही खूबसूरत दिखाई देता है। देखिए इस तरह से ये आएगा। जब आप इसे ज़्यादा बुनोगे तभी ये डिज़ाइन आपको अच्छे से दिखाई देगा। देखिए बहुत ही इजी डिज़ाइन है और देखिए बनने के बाद ये कितना खूबसूरत दिखाई देता है। आप ज़रूर बनाइएगा इसे और मुझे कमेंट करके बताइएगा आपको डिज़ाइन कैसा लगा। अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।